फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को तीन जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ पास किया हुआ है तो आप लोग इन तीनों ही jobs के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात, इनमें से एक जॉब ऐसी है जिसमें आपको हिंदी बोलनी और समझनी आनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि इस जॉब के लिए हिंदी कंपलसरी है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो लोग इंग्लिश में इतने कंफर्टेबल नहीं होते हैं, तो उन लोगों के लिए ये जॉब बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है। जॉब किस कंपनी की तरफ से है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, सारी ही डिटेल मैं आगे इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो आपको वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। साथ ही अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करें चैनल को सब्सक्राइब और पास में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही work from home job regarding updates आप लोगों को रेगुलरली मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली जो जॉब है वो है टेस्ट बुक की तरफ से फ्रीलांस टेली काउंसलर। ये completely work from home remote job है। बाकी और भी दो jobs जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो jobs भी फुल टाइम remote jobs होने वाली हैं, जो कि आप घर बैठे कर सकते हैं। अब ये जो फ्रीलांसर टेली काउंसलर की जॉब है, इसमें आपका काम क्या होगा? बेसिकली आपको स्टूडेंट्स को कॉल करना है और उन्हें बताना है अपने प्रोडक्ट्स के बारे में। साथ ही आप लोग उनकी कैसे हेल्प कर सकते हैं बेटर कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ के लिए। साथ ही आपको रिजॉल्व करनी है queries regarding company and product. आपको एक्सप्लेन करने होंगे प्रोडक्ट्स के फीचर डिटेल में और बताना होगा प्रोडक्ट कैसे वर्क करता है। आपको एक्सप्लेन करना है प्रोडक्ट के फीचर डिटेल में, साथ ही बताना होगा कि जो पैकेज है वो काम कैसे करेगा। साथ ही आपको राइट कस्टमर एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाना होगा। तो यही आपका इसमें काम है। अब देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इस जॉब का। तो सबसे पहले आप 18 प्लस होने चाहिए। जो दूसरा क्राइटेरिया है वो है हाई स्कूल डिप्लोमा और इक्विवेलेंट। तो आपका हाई स्कूल किया हुआ होना चाहिए या फिर इक्विवेलेंट आपने अगर कोई कोर्स किया हुआ है तो वो भी इसमें चलेगा। और जो तीसरी रिक्वायरमेंट है वो है अंडरस्टैंड एंड स्पीक हिंदी, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, इस जॉब के लिए हिंदी कंपलसरी है। नेक्स्ट जो जॉब अपॉर्चुनिटी है वो है डिट्टो कंपनी की तरफ से। यहाँ पे आपको दो अपॉर्चुनिटीज ओपन देखने को मिल जाएगी। सबसे पहली है कैंपस रिक्रूटमेंट इंश्योरेंस एडवाइजर और जो दूसरी अपॉर्चुनिटी है वो है इंश्योरेंस एडवाइजर। दोनों ही जॉब के जो क्राइटेरिया है वो लगभग सेम है और साथ ही जो पैकेज है वो भी सेम है। फोर लैक्स पर एनम आपका फिक्स्ड पैकेज रहेगा। साथ ही आपको इंसेंटिव अलग से मिलेगा, जो भी आप काम करेंगे उस बेसिस पे। तो 4.5 लैक्स आपकी यहाँ पे सैलरी होगी। इसके बाद आप जो भी काम करेंगे, जैसे भी काम करेंगे, उस हिसाब से आपकी सैलरी इंक्रीज होगी, आपको उतना इंसेंटिव मिलेगा। इन दो jobs में भी आपको दो रोल्स देखने को मिलेंगे। पहला रोल है इंश्योरेंस एडवाइजर व्हाट्सएप और दूसरा रोल है इंश्योरेंस एडवाइजर का।
अब आप इन दोनों रोल्स में से चूज़ कर सकते हैं किस रोल के लिए आपको अप्लाई करना है, या फिर आप दोनों ही रोल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंश्योरेंस एडवाइजर व्हाट्सएप का काम ये होगा कि आपको सारा ही काम व्हाट्सएप के थ्रू करना होगा, जितनी भी चैटिंग है वो आपको व्हाट्सएप के थ्रू ही बता दी जाएंगी। इसके रिगार्डिंग भी आपको एक प्रॉपर ट्रेनिंग मिलेगी। अगर आप लोग फाइनेंस बैकग्राउंड से नहीं हैं तो बता दूं कंपनी आपको दो महीने की ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाती है, जिसमें आपको सारी ही चीज़ें सिखा दी जाती हैं, कैसे आपको काम करना है और कैसे कस्टमर से आपको डील करना है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात करें तो इसमें एज सच कुछ भी मेंशन नहीं है। जो रिक्वायरमेंट्स है इसमें वो ये हैं कि आपकी इसमें इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, साथ ही आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, कंप्यूटर कैसे वर्क करना, बेसिक सॉफ्टवेयर्स आपको यूज़ करने आने चाहिए। साथ ही आपके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए कम्युनिकेट करने की और इन्फ्लुएंस करने की, तभी आप लोग जो इंश्योरेंस है उसको सेल कर पाओगे। तो इसमें इन्फ्लुएंस करना बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अगर आपको लगता है कि आप बहुत जल्दी लोगों को मना लेते हो और आप अच्छे से कम्युनिकेट कर लेते हो तो ये जॉब आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी हो सकती है। अब आपको इसमें पर्क्स क्या-क्या मिलेंगे, एडवांटेजेस क्या-क्या मिलेंगे, तो सबसे पहला एडवांटेज है कि आपको न्यू सेल्स लीड करने का मौका मिलेगा। स्टार्टिंग में ही आपको लीड करने का यहाँ पे मौका मिल जाएगा। दूसरा जो बेनिफिट है वो है हेल्थ इंश्योरेंस यहाँ पे आपको मिल रहा है। और तीसरा बेनिफिट है 4.5 लाख का पैकेज जो कि फिक्स्ड है, प्लस आपको इंसेंटिव मिलेगा अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। अब आपका जो इंटरव्यू प्रोसेस होगा इसमें वो कैसे होगा और कितने आपके राउंड्स देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे, तो बता दूं यहाँ पे कंपनी ने क्लियरली मेंशन किया है कि आपके चार राउंड होंगे और वो सारे के सारे एक ही हफ्ते के अंदर हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि आपकी ज्वाइनिंग विद इन वन वीक हो जाएगी। सबसे पहले आपको एक कंपनी को अपना एक शॉर्ट रिज्यूमे, वीडियो रिज्यूमे बना के भेजना होगा। उसके बाद ही आपका आगे का प्रोसेसर स्टार्ट होगा जो कि चार राउंड्स में होगा। पहला है एचआर राउंड, दूसरा आपको टास्क वन मिलेगा जिसमें आपको कुछ टास्क दिए जाएंगे जो कि आपको कंप्लीट करने हैं। थर्ड है वो आपका टास्क टू राउंड है जिसमें आपको और टास्क दिए जाएंगे। और जो फोर्थ राउंड आपका होगा वो है फाइनल मैनेजरियल राउंड जिसमें आपकी सैलरी, आपकी ज्वाइनिंग डिस्कस की जाएगी। ऐसा कुछ आपका इंटरव्यू प्रोसेस होने वाला है। इसमें कोई भी रिटन टेस्ट नहीं है, आपको सिर्फ टास्क को परफॉर्म करना होगा। रिटन टेस्ट इस जॉब में नहीं है, आपके डायरेक्टली इंटरव्यूज होंगे। अब देखते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा फॉर्म आपको दिखेगा, सबमिट योर एप्लीकेशन। तो सबसे पहले आपको अपलोड करना है अपने रिज्यूमे को जो कि पीडीएफ के फॉर्म में होना चाहिए। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम, मिडिल नेम अगर है तो वो आप एंटर कर सकते हैं, कंपलसरी नहीं है। उसके बाद आप लास्ट नेम एंटर करेंगे, email ID, mobile number. What is the importance of listening while speaking with client in the context of insurance advisory? तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना होगा। आंसर देने के लिए आप लोग इसे सिंपली कॉपी करेंगे और चैट जीपीटी में अगर आप पेस्ट कर देंगे तो आपको काफ़ी सारे आंसर देखने को मिल जाएंगे, नहीं तो आप कोरा से भी आंसर्स चेकआउट कर सकते हैं और अपनी लैंग्वेज में उसे मॉडिफाई करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं।
In not more than four sentences, write about an activity that you practice that has taught you some valuable life lesson. तो फोर सेंटेंसेस में आपको बताना होगा कि क्या आप ऐसी चीज़ें प्रैक्टिस करते हैं जिससे आपको वैल्यूएबल लाइफ लेसन्स मिले हैं। तो आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, आप एफर्मेशंस करते हैं या फिर आपका कोई मॉर्निंग रिचुअल है या फिर आप लोग किसी गॉड को मानते हैं और उससे आपको पॉजिटिविटी मिलती है, तो आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं जिन चीज़ों से आपको लाइफ के वैल्यूएबल लेसन्स सीखने को मिले हैं। अब यहाँ पे से आपको अपना कॉलेज नेम एंटर करना होगा। अगर आपका कॉलेज नेम यहाँ पे नहीं है तो आपको अदर्स में जाके अपने कॉलेज नेम को यहाँ पे टाइप करना होगा। फिर which role would you like to apply for, यहाँ पे अलग अलग jobs टाइप अवेलेबल है। इंश्योरेंस एडवाइज़र व्हाट्सएप के लिए, इंश्योरेंस एडवाइज़र और बोथ। तो आप चाहें तो दोनों ही jobs के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो व्हाट्सएप इंश्योरेंस एडवाइज़र के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको व्हाट्सएप के थ्रू काम करना होगा। सारी ही डिटेल्स आपको बताई जाएंगी कैसे आपको काम करना है। आपकी दो महीने की ट्रेनिंग भी यहाँ पे होगी काम के regarding. Upon submitting your application, you will receive an email requesting you to complete a video screening. तो जैसे ही आप फॉर्म सबमिट कर देंगे उसके बाद आपको एक ईमेल आएगा, आपको अपना शॉर्ट वीडियो रिज्यूमे सबमिट करना होगा। अगर आपको ईमेल नहीं मिलता है तो आप स्पैम फोल्डर में भी चेकआउट कर सकते हैं और ये मेल आईडी यहाँ पे दी हुई है, इस, इस मेल आईडी से ही आपको मेल आएगा। अगर आपको रिस्पॉन्स नहीं आता है तो आप लोग यहाँ पे जो इनकी सपोर्ट आईडी है इसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। I am not a robot पे टिक करके सबमिट कर देंगे एप्लीकेशन को। I hope ये तीनों ही जॉब अपॉर्चुनिटी आपको पसंद आई होंगी और आप लोग इन jobs के लिए अप्लाई ज़रूर करेंगे। अगर कोई भी क्वेरी होती है आप लोगों की तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.